मनुष्य के भीतर की आशा आसपास के लोगों को उर्जावान कर देती है और निराशा खुद को भी संभलने का और संभालने का मौका नहीं देती हम प्रत्यक्षन उर्जा को किस तरह से ग्रहन कर सकते हैं और उसमें सकारात्मक्ता किस तरह से जोड़ सकते हैं समय की संभावित इस्ततियों के साथ में जीवन किस गती की और बढ़ सकता है ये सब कुछ जानना आवशक होता है प्रकृति के माध्यम से जो संकेत हमारे सामने आ रहे हैं जब उसको ग्रहन किया जाता है तो जीवन बद्लाव की और जाना शुरू करता है तो यहां अगस्त 2020 के इस माह अंतराल में मकर राशी के जातकों के लिए किस तरह के बद्लाव ग्रही विवस्ता के माध्यम से सामने आ रहे हैं इसकी संपूर चर्चा लेकर हम आप सभी के संभों के हाँ हाँ हाजर हैं सरुपर्थम ग्रह गोचर ये विवस्ताओं का अध्यन और उसके बाद प्रति एक शेत्र के साथ में जूड़ी हुई चर्चा चंद्रमा प्रतिकात्मक तोर पर राशी स्थान में ही बिराज़त करके दिखाए गए हैं इनकी इस्ततियों को परिवर्तित करके दिखाना मासक राशी फल वसंभव नहीं तो वहीं शनिदेव आप द स्तति को दिखाने की वजए ये भी है कि हमारे द्वारा प्रस्तुत ये राशी फल आपकी चंद्र राशी के उपर आधारित है वहीं थर्ड हाउस में मंगल बिराजमान है और सोलह अगस तक इनकी स्ततियां पराक्रम भाव में ही रहने बाली होगी जहां ये कारक भाव का बनाश नहीं करते और इसके बाद सोलह अगस से स्वराशी स्तान में रूचक योग बनाते हुए आ जाएंगे शश नामक पंच महापुरश योग में से एक योग भी यहां आपकी राशी स्तान में ही बना हुआ है किन्तु साथी साथ में साड़े साथी का अंतराल भी अगर पूरे माह रहने वाली रहेगी ये एक आधार भूत स्तती राहु जब भी अपने राशी संचरन के अंतिम अंतराल के साथ में चल रहे हो हमेशा वक्र कर चलते हैं तो यहां आप देखेंगे कि तेभी सेतंबर के पहले पहले सेक्स था उसकी जो भी पोजिशन है वहां से आ सूर्य और बुद्ध का बुधा देती योग सब्तम भाव में सोलेह अगस्त तक बना रहेगा उसके बाद में सूरिदेव अस्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे और जब सूरिदेव सुयम अस्टमेश होकर अस्टम में बिराजमान हो तो यहां पर जो एक तरह से और केतू की युती संगत इस्थिया द्वाव के भीतर बनी हुई है, जहां केतू उचस्त इस्तियों में मुक्ष कारक ग्रह है यहां द्वादश भाव के भीतर ही बिराजमान देव गुरु प्रैस्पती वक्रगत चल रहे हैं सुराशी स्तान में ही मूल्ट रिकॉनस्त और इनकी जो वक्रगत इस्ततियां है वो 13 सितंबर को परिवर्दत होके फिर से मारगी होने वाली रहेगी शनिदेव भी वक्रगत इस्ततियों में ही चलाए मान तो हम चर्चा करते हैं ओवर ओल पोजिशन्स की आप देखेंगे कि जब शनिदेव वक्रगत चल रहे हो और साड़े सांती का मध्य अंतराल चल रहा हो तो व्यक्ति की सोच में एक स्तिरता आ जाती है वो परिवर्तन को स्विकार इतनी आसानी परिवर्तन को चेंज कर सकते हैं पूरे ही फ्रेम को डाइवर्ट करके रख सकते हैं उसकोँ एकसेप्ट नहीं करता संगर्ष की जो स्विकारुक्ती होती है उसमें भी कमी बनी रहती है और मानसिक संगर्ष ज्यादा चलने वाले हो जाते हैं ये भी यहाँ पर गौर करने लाइक बात रहती है कि शनिदेव की दस्वी द्रिस्टी जब कर्म भाब के उपर हो बले ही इनका उच्च राशी स्थान हो वहाँ ये द्रिस्टी निक्षेपन भी व्यक्ति में आलस्य की प्रवर्ती को और गबराहट की प्रवर्ती को बढ़ाने वला होता है जिससे आपको बचना होगा कर्तव दिनिस्था जब जीवन के भीतर बहुत गहरे से उतरती है तो हम अपने जीवन को एक नयापन दे पाते हैं किन्तो यहाँ पर उससे आपकी थोड़ी सी दूरी रह सकती है बहुत जादा अब्जर्वेशन और एनलेसिस के उपर विश्वास करके चलना एक बात है किन्तो इसके अलावा आप ये देखिएगा कि सिर्फ आपजर्व करते रह जाना केवल एनलेसिस के साथ में चलना और एक्जीक्यूशन के प्रोसेस की और नहीं चल पाना भी दिक्कत और परिशानियों में शुमार रखने वाली स्ततियां देता है यहां आपको अपने नौकरी पेशा जीवन में कमफर्ट जोन को त्याक कर चलना होगा ये ध्यान रखेगा जो भी कारे आपके सामने आ रहा है हम उसको स्वीकार करेंगे रियक्टिव नहीं होंगे किसी और के भरोसे छोड़ने वाले नहीं होंगे इस बात को समर्तियों में रखें व्य ये संकेत यहां सारगर्भित तोर के उपर दिखाई दे रहे हों तो खुद को थोड़ा सा रोख कर चलने वाले हों तुरित गती ऐसी इस्ततियों में निर्णे के साथ में नहीं लेकर चलें और जब बुद्धी अपनी क्षमताओं के अनुरूप चलती है किन्तु हम कुछ इस्ततियों को स्वीकार नहीं करते तब परिणाम उस इस्तर पर नहीं आपाते आप देखें इसका अर्थ ये है कि शनिदेव सांतवी द्रिष्टी से व्यापार भाव को देखने वाले रहेंगे सूर्य और बुद्ध का बुदादित योग बना हुआ है कमिशिनिंग संब परिकार करना होगा और उस आधार पर एक्जीक्यूशन के साथ में भी चलने की कोशिश करनी होगी थोड़ी से रिस्क को इन्वाल्व करके चलिएगा प्रो एक्टिव एप्रोच को रखने की रिक्वायर्मेंट पूरे तरीके से यहां पर बनी हुई है तो वहीं सेकंड आ रिकुलेशन है बले ही बिजनस हो या जॉब हो वहां पर आपके लिए एक मीडियम लेवल की अप्रोच चली रहेगी बार बार जिस रुकावट की वज़े से हम परिशान हो रहे थे या बारम बार जो रुकावट हमको किसी भी परणाम की और नहीं पहुँचने दे रही थ यहां आपके लिए अप्रोच मद्यम दर्जे के साथ में अच्छी रहेगी और जहां पर भी रुपया पैसा आठका हुआ था क्लेरेटी नहीं आपा रही थी वहां पर भी आपके लिए एक अप्रोच अच्छी है वानी संबंदित कार्यों के अंदर रियक्टिव होने से औ और अपनी उस भाषा शैली में गुसे को लेकर आने से पूर्ण कालिक स्तर के उपर बचना होगा आप अपने व्यापार में पूरी टीम के साथ में कार्य करते हैं स्वयम के बूते सारे कार्य शक्षम नहीं किन्तु स्वयम के द्वारा दिये गए निर्दशों के आधार प उसके अंदर थोड़ी सी डिप्लोमेटिक अप्रोच को लेकर चलें मार्केटिंग संबंधे कार्य में जहां सौ में से 99 जगे व्यक्ति ना सुनता है और एक जगे हां का इंतजार करता है ऐसी सकारात्मक सोच आप अगर अपने भीतर और व्यापारिक जीवन में रखते हैं उसको भी सॉल्यूशन की तरफ लेकर जाने का प्रयास हमको करने की एक तरह से आवशक्ता रहेगी उनके साथ कोई भी आप अगर लंबे समय से किसी प्रॉपर्टी की विवाद में उलजे हुए थे जिसको पैत्रिक संपत्ति का विवाद भी कहते हैं यहां आप बहुत जादा एग्रेसिव होकर नहीं चलें तो यह संबंदों के साथ में और जो विवाद चल रहे हैं उसके लिए भी एक स्तती फाइदेबंद रहेगी प्राक्रम भाव में मंगल विराजमान है और ऐसे आधार के उपर व्यक्ति के प्राक्रम में कमी नहीं आती नौकरी पेशा जीवन के अंदर भली ही कितने ही मानसिक दबाव आप पर बने कितनी ही बाधाएं सामने आने वाली हो किन्तु शनिदेव तीसरी जरिष्टी से जब प्राक्रम को देखेंगे और ब्रहस्पती के राशी स्तान में जब शुरुवाती सोलेह दिनों के लिए मंगल विराजमान रहेंगे तो आपके लिए जो जो इस्ततिया नकारात्मक हो सकती थी वहाँ पर एक पॉजिटिव इंडिकेशन रहेगा लॉयल पोजिशन्स का पूर वुवत किये गए कामकाज का यहां रिफ्लेक्शन आपको एक लेवल के साथ नौकरी पिशा जीवन में लेकर चलता चला जाएगा तो वहीं पर पराकरम भाव में एक और इस्तति जो नजर आती है कि भाईयों के साथ संबंदों में विच्छेद या कहीं पर भी क्लैशेज नहीं आए मानसिक स्तर के उपर सोच में फर्क हो सकता है हमारी जो एक तरसे घंड़नाएं हैं उसमें अंतर हो सकता है किन रखेगा कि महत्वा का अंग्शाएं पुर जोर तरीके से चल रही है जहां विद्रों की आवशकता है वाणी में मर्दभाशिता रखते हुए उस विद्रों को भी जरूर दर्ज करवाना चाहिए बले ही कॉर्परेट कल्चर हो या व्यापारिक जीवन हो ये ख्याल रखे आप प्रमोशन संबंदी इस्ततियां अगर आप कॉर्परेट कल्चर के भीतर इन्फोर्मेशन टेक्नोलोजी संबंदी किसी भी शेतर में जुड़े हुए है वहां अच्छे संकेत दे सकती है चतुर्द भाव में आप देखें कि मंगल सोले है अगस्त के बाद से मेडिको फील्ड के साथ में जुड़ाव है ये समय रिकगनीशन भी देगा बेनिफिट भी दे सकता है नए पन के साथ में चलने का आधार भी आपके लिए बना रहेगा और वहीं से कर्म भी व्यवस्तत तोर पर बहुत अच्छे रिफलेक्शन टाप्त कर रहा है कोई भी की खरीद फरोगत आपको करनी है कॉमर्शेल लिवल पर या परसनल यूसेज के लिए उस और भी गतिमान हुआ जा सकता है किन्तु ओवर बजटेड हम नहीं हो ये ख्याल रखिएगा मानसिक सुख में कमी रहेगी यहां महत्वा कांगशाएं पूरे ही महीने के अंतराल में जूद दरहने वाला है पंचम भाव पंचमेश की स्तियां आप देखे हैं कि सस्ट भाव के साथ में जुडाव रख रही है सबसे पहले आकस्मिक धनलाप के शेत्र के अंदर फैसिनेशन से बचेगा आप शेहर मार्केट में जुड़े वो हैं इस महीने खुद के लिए एक आधार इस तरह बनाएं कि हम जो भी निवेश करेंगे वो लंबे समय में होगा हम इस महीने किसी भी तरीके के घाटे की या आकस्मिक धनलाप की अपेक्षा नहीं करेंगे बस खुद के लिए कार ये योजना जो बनाई है उसको लंबे समय के आधार पर रखेंगे जब ये सोच व्यक्ति अपने साथ में लेकर चलता है तो एक कैलकुलेटिव अप्रोच में रहता है मान लिजिए उसको एक सीमित निवेश करना है उसको बहुत आगे लेकर नहीं जाएगा जैसे ही चोटे से इस तर पर एक धनलाप देखा उसे लगा कि मेरे लिए समय बिलकुत सही है और नरने लेता चला गया किन्तु आगे जाकर उसके दुश प्रभाव भी कई बार सामने आते हैं ये इसके पीछे वज़ए ये है आप देखें कि जो आकस्मिक धनलाप के अदिपती है वो राहु के साथ में विराजमान है और राहु अपने इस तर को बहुत जल्द पर नहीं रहे उनकी बात को सुना जाए समझा जाए और फिर समझाया जाए इस तरी चक्री आधार को अपने साथ में लेकर चलने की आवशकताएं हैं और ये भी ख्याल रखियेगा कि जो एक तरह से आपके लिए सिक्षा संबंदी स्तियां है वहाँ पर डिस्ट्रेक्शन्स आ सकते हैं कोई relation develop हुआ higher education के अंदर पंचम और नवम की गणना के आधार पर में बात कर रहा हूँ तो ऐसे समय के अंदर व्यक्ति अपने मूल कारिय से distract हो जाता है हट जाता है और जो समय उसका सक्षा के अंदर लगना चाहिए वो कहीं न कहीं उसको भ्रमित करने वाला हो तो इसी वज़े से इस समय का सम्मान करना relation अपनी जगे है और अपनी education अपनी जगे उसको लेकर चलिएगा किन्तु fashion technology संबंधी किसी भी studies के साथ में आपका जुडाव है या तक्नीक संबंधी कोई भी education आप online courses के साथ में कर रहे हैं तब भी इस समय आपके लिए अच्छे इस्ततियों को निर्मित करने वाला होगा एक और बात जो व्यक्तिकत शमताएं होती है उसके आंकलन में कहीं पर भी गड़बर सामने नहीं आए ये भी ख्याल रखिएगा और जब बुद्ध अस्तम में प्रवेश कर जाएंगे सत्रह अगस्त के बाद से तो ये गौर करने की आवशक्ता है कि सस्टेश की जो स्ततियां होगी वो हिडन हाउस के भेतर विराजमान होगी और एक आधार पर जब राहु शुक्रसात में हो कोई भी एडिक्शन आपको जादा परेशान करने वाला नहीं हो और रोग की स्ततियों को नहीं बढ़ाए ये भी एक कंट्रोल आपको रखना होगा मदुमेह संबंधी रोगों में भी यहाँ पर कोई वरद्धी नहीं आए खान पान उसी आधार पर लेकर चलने का प्रयास आपको जरूर करना चाहिए शत्रुवत स्तियां यहाँ आपको ब्रहमित कर सकती है उनके साथ में जो आपका वेवार है वो बि आपकी बात के उपर बहुत जादा गौर कर रहे हैं यह ख्याल रखें तो वहीं पर रिन संबंधी स्तियों में सावधानी की आवशक्ता वहाँ है जहां आपको इंवेस्टमेंट करना चाह रहे हैं बिजनस के अंदर एक्सपांशन की और जाना चाह रहे हैं व्यक्तिकत ज बिजनस का एक्सपांशन करने वाले हैं शुक्र जो व्यक्ति खुद के लिए एक्सपांशन में बजट सोचता है उससे बहुत उपर की प्रवर्तियों की और लेकर चले जाते हैं और एक तरह से वो कर्ज बढ़ाने के बाद ये मालुम चलता है कि इसकी इतनी आवशक्ता ह ही नहीं थी तो इसी वज़े से इस माह बहुत ज़्यादा गणनाओं के साथ में आपको चलना होगा इस बात का भी पूरे तरीके से आप ख्याल रखिएगा सब्तम भाव में सूर्य और बुद्ध का बुधा दिती योग शुरवाती स्तरक्यों पर यानि की सोलह दिनों के लिए पना रहेगा ग्रहस्त जीवन में जहां पर भी सामंजस्य में कमी थी वहां आपके लिए एक बैटर पोरिशन आ सकती है अब प्रश्न ये रहेगा कि सूर्य देव यहां चंदर्मा की राशी में विराजमान है और चंदर्मा की शत्रुता किसी भी ग्रह से नहीं है बुद्ध की शत्रुता चंदर्मा से जरूर है यहां पर इस बात को गौर करने की आवशकता है ये एक स्वाभाविक तथ्यात्मक स्तती है कि चंदर्मा की र तर्मान होता है क्योंकि चंद्रमा के लिए ऐसे ग्रहों की जो स्ततियां है वो समगत रहती है ये एक तरह से सद्धानतिक स्तति हो गई जिसको यहां पे रखना आवशक था इसी वज़े से सुधार के संकेत रहेंगे जुडाव के आधार बहुत अच्छे तरीके से सामने आन आपको बताया ब्रोकरित संबंदी कामकाज, कमिशनिक संबंदी कामकाज, इनफर्मेशन टेकनोलोजी संबंदी कोई भी वर्किंग अप्रोच हो गई या रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन के साथ में दूर दर्शिता के साथ किये गई कामकाज भी शनिदेव के इस कारे के साथ में जुडाव रखते हैं, जो सीजनल बिजनस के साथ में चलने वाला हो, जहां पर ओचक रूप से धनलाब के संबावना हो, कई ऐसे व्यापार होते हैं, जहां पर महीनों तक बिल्कुल धीमापन रहता है, एक दिन आता है और वो महीनों की गणना को सुधार क के चला जाता है, तो ऐसे कारे के अंदर आपके लिए बैटर एप्रोच बनी रहेगी, एक स्पेसिफिक क्लेरिटी है, विदेश संबंधी कारे में कोई भी रोपया पैसा अटका हुआ था, वहां पर भी वरद्धी आ सकती है, किन्तो ये ध्यान रखिएगा, कि जो भी हमार लिए hidden problems बनी वी थी, वो expose होके सामने आएंगी, और solution भी साथ में मौझूद रहेगा, इसलिए बहुत जादा गवराहट की आवशक्ताएं नहीं है, वहीं, नवम भाव की अगर में चर्चा करता हूँ, तो आप देखिए, कि भाग्येश जब सब्तम में हो, और के अंदर एक कमजोरी बनी रहती है, आपके लिए जो एक तरह से भाग्ये का सयोग रहना चाहिए, बले ही 3-11 का संबंध हो, और एक तरह से भाग्ये का अधिपती व्यापार में हो, किन्तु इसको इतना बेटर नहीं माना जाता, बले ही भाग्येश की स्थियां, सेकंड आ आवी रहने वाली रहेगी, higher education के अंदर आपको बहुत जादा concrete और conscious approach के साथ में चलना होगा, तब ही हम सफलता के नए आयाम स्थापित कर पाएंगे, अनुभव धोका दे सकते हैं, 17 अगस्त से 31 अगस्त के मद्य, इसी वज़े से अपडेट होना जरूरी है, conscious रहकर चलने की आवशक्ता बहुत जादा होगी, दशमेश की स्थियां अगर आप देखते हैं, तो यहाँ पर एक संयोग बनाएगी, दशमेश यहाँ सस्थ भाव के भीतर विराजित रहेंगे, जितनी आप मेहनत कर रहे हैं, उसके यतेस्ट परिणामों में कमी रहेगी, इसलिए मेहन इसलिए नहीं समझें के मुझे दरकिनार किया जा रहा है, नेरी इस्तियों को स्विकार नहीं किया जा रहा है, या मेरी बात को माना नहीं जा रहा है, उससे बचें क्योंकि ग्रहिए विवस्ता के ऐसे आयाम सामने रिखाई दे रहे हैं, वर्किंग एक्सपर्टीज पर आपको हासिल हो सकती है, ये ध्यान रखिएगा, जो भी काम का जाप कर रहे हैं, वहाँ ऐसे अनुभव मिलेंगे, जिसका फाइदा लंबे समय तक आगे होता चला जाएगा, परबंदन संबंधी कार्य शेतर में भी वर्दी के संकेत हैं, वर्दी नहीं, वर्दी के संकेत और आगे जाकर वर्दी के नए आयाम स्थापित हो सकते हैं, नौकरी पेशा जीवन के अंदर कहीं पर भी आपको ऐसी स्तिया निखाई दे कि नेगेटिविटी है, तो नई संभाव उनाओं को तलाश जरूर करना चाहिए, कमफर्ट जोन को छोड़ने के लिए तैयार हमें रहना चाहिए, वहीं एकादशेश की स्तिया आप देखें, ये बड़ी ही रोचक स्तिय है, एकादशेश यानि कि लावेश पराकरम में रहेंगे, यहां जो भी सीमित लाब आपको मिलेगा, वो पराकरम में वर्दी करने वाला होगा, वो आपके नाम में वर्दी करने वाल होगा जिस कार्य के साथ में आप चल रहे हैं अंतुतो गत्वा वो इस्तती आपको कही न कहीं पराक्रम में व्रद्धी करवाने वाली होगी एक संबंध आपने बनाया वो भी भावी भविश्य में फाइदा दे सकता है सरवांगीन लाब की प्रवर्ती यहां ऐसे आधार कर रही है जिससे में इनकार नहीं करेंगे क्षमताओं में दरंतर व्रद्धी रहेगी यहां जो अनुभव मिल रहा है वो ही आपके लिए सरवांगीन लाब है द्वादश भाव में जब देव गुरु ब्रैस्पती बिराजमान रहे और द्वादश औरस्थम के साथ में इ ही तर बनी रहेगी और केतु कई बार जाते जाते गिफ्टेड पॉजिटिव अपरोच दे कर जाते हैं कोई भी कोट का चैरी सम्बंदित मामला चल रहे थे वहां पर भी सॉल्यूशन का बेस आपके सामने आ सकता है ये भी आप समरतियों में रखकर चलिएगा तो ये था म कर राशी के जातकों के लिए अगस्त 2020 का मासिक राशी फल हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में हाजर होते रहेंगे धन्यवाद और कोटी शह आभार